दोस्तों मेरा नाम है कुमकुम बिनबाल विपक्ष के कई नेताओं ने मोधी सरकार पर जासूसी के आरोप लगाए जब उनके पास ये मेसेज आया इन नेताओं में केवल कॉंग्रिस के नेता नहीं है अखिलेश यादव जैसे विपक्ष के नेताओं को भी है मेसेज आया तो राहूल गादी ने इसे देकर प्रेस कॉंफरेंस की इस प्रेस कॉंफरेंस में जिक्र तो जासूसी का हुआ अडानी का हुआ लेकिन अचानक राहूल गांदी ने मीडिया की उस दुख्ती रख पर हाथ रख दिया जो मीडिया वालों को बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है खास तौर पर न्यूस चैनल्स और अख़बार वालों को आदे से ज्यादा तो अडानी के ही हैं अडानी के चैनल्स वाले हैं इसलिए उन चैनल्स वालों के कैमरों के जरीए राहूल गादी ने अडानी को कहा हाई अडानी जी अडानी के बार वस्क्तव लें ते मत पह रादानी कर दो अडानी को तौर हर सकते सावलों के cat बार ने जी मत पृत सबने तांस थैपके बाराद आर आiene के लिए इसके बाद तो राहूल गांधी ने वो बात बोल दी जो न्यूस चैनल के मालिकों को कत्ता ही अच्छी नहीं लगेगी तो उस तो करीब 16 साल का मेरा अनुभव हो गया है तीवी चैनल में ही मैंने लगातार काम किया है पिछले करीब करीब 20 साल से मैं यूट्यूब में हो जो न्यूस चैनल जनाने वाले लोग हैं बड़े पदो पर जो बैठते हैं उनमें से OBC की संख्या ना के बराबर है और ये कोई ऐसी बात नहीं है जिसका मैं खुलासा कर रही है नूस चैनल वाले भी जानते हैं और मालिकों का जहां जिक्र किया जाए चैनल के मालिकों का वहां तो OBC दलित और आदिवासी की कोई जगा ही नहीं है और इसी मुद्दे को लेकर राहूल गांथी ने एक बार फिट से न्यूस चैनल के मालिकों को जबरदस तुनाया प्रेस कॉंफरेंस को इसमें इस कमरे में कितने पिछले लोग बैठें आए हो पता है इस पेशल इनवाइट बट एक है आप एक हो ना ठीक है आपकी आवादी कितनी है इंडुस्तान में कितने होगी अब देखिये आप है आप है रपर्टर्स अब आप मुझे बताईये इंडिया गेजो टॉप मेडिया कंपनी से हैं जो आपको कंट्रोल करती हैं उन में से ओभी CEO's कितने हैं Dalit CEO's कितने हैं आदिवासी CEO's कितने हैं ओनर्स कितने हैं Zero Zero अब इस इस एक यूज प्रॉब्लम पर दे कंट्री इस इस अनधर टाइप अ मनोपली अधानी जो बाद राहूल गांदी ने आज बोली है पहली बार नहीं बोली है लेकिन इसका जवाब तो चैनल के मालिकों को खुद देना होगा ऐसा कैसे हो सकता है कि एक जाती विशेश के लोग ज्यादातर चैनल में दिखाई देते हैं कोई दलित, कोई आदिवासी, क्या कोई OBC आपको चैनल का हेड भी शायद ही दिखाई देगा ऐसा कैसे हो सकता है दोस्तों मीडिया में पिछडी जाती के लोगों की भागेदारी इतनी कम क्यों है इस सवाल का जवाब कौन देगा आप इस मुद्धे पर क्या सोचते हैं दोस्तों कमेंट बॉक्स पे जरूर लिखें और जितना हो सके चैनल को शेयर भी करें सब्सक्राइब भी करें और ताइमस और जॉइन की ऑप्शन से अगर आप चाहें तो कुछ आर्थिक मदद भी चैनल की कर सकते हैं